बिनोध कट गया यार बहुत ही गंदा दोका दिया उस लड़की ने मेरी गान पट गई है कोई नहीं मालिक आप ये सुनो आपका दर्द इस गाने को सुनने से खतम हो जाएगा अच्छा चल सुना फिर बिनोध बिटा ये कौन सा सिंगर है मालिक ये निबाओ का सिंगर है ये ऐसा ही सैट गाना गाता है क्या जी मालिक ये निबाओ का सिंगर है और सैट गाना ही गाता है ओके मुझे इसके गाने का जितना भी तेरे पास कलेक्शन है न सब दे क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जंदगे अब तुम ही हो हाँ तो हेलो गाईज विल्कम तो स्टाट सुझी चैनल हाँ तो आज हम करने वाले हैं लौडा लसन इंडेस्ट्री के एक ऐसे सिंगर को रोश इसके गाने को सुनकर कंट्री का हर निब्वे को सूख दर्द और परम अनंद मिलता है और भाई साब इन सिंगर की आवाज हाला कि अपने देश में 90% यंक्स्टर का प्यार में चूतिया कटा ही कटा होगा और बैंचट उन लोगों में से हम भी आते हैं एंड हम भी इनके गाने सुनते ही हैं जी आ हम बात करें अरजीत सिंग के वारे में और ये अरजीत सिंग का रोस्ट नहीं है ना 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 इनको हम रोस्ट नहीं कर सकते भाई लोड़े थोड़े न लगवाने हैं हम करेंगे अरजीत सिंग के गानों को रोस्ट इधर ध्यान क्या लाइन है अच्छा चलता हूं दुआओं में याद रखना मा कसम जिसका जिसका प्यार में चूतिया कटा है ना भाई उन्होंनों ये गाना सुना ही होगा 100% लिख के दे सकता हूं मैं और बहांचुद मेरा दोस्त अभी तक जिंदा है ओनली इस गाने की होज़े से बाई बिल्कुल कम नहीं है किस से बिल्कुल नहीं इसी गाने के लाइन को सुनकर तो निबा लोग अपने दारू का बाटल खोलते हैं और बहांचुद यही लोग अपनी एक्स के साधी में जाके ये गाना गाते हैं अबे बोस्ट डिके तू उसी के मैं फिल्म है इनकी एक्स भी ये गाना सुनके बोलती होंगी फिर इन निबाओ का पास रह जाता है बेजेती का गम दारू का बाटल और ये गाने का लाइन जाओगे नहीं वो चली गई एक तू ये गाना है जिसको सुनके मैं दो घंटे तक रोया और बहांचुद मैं क्यों रोया मुझे जहाट नहीं पता एक बैंचुद एक बार ऐसे ही मैं मीम पड़ रहा था और साथ में अर्जित सिंग का गाना भी सुन रहा था और उस समय मेरी हालत कुछ इस तरह की थी समझ रहे हो क्रोनोलोजी समझो भाई सब ये बंदा अर्जित सिंग जब भी गाने के साथ आता है न तो हमारी गान्ड से आसु जरूर निकाल देता है बिनोध आंक के जगा गान्ड लिखता है मादर चोद वो मुझे छोड़के जो तुम जाओगे बड़ा पस्ताओगे प्रसनली अगर तुमको मैं बताओं तो ये मुझे लाइन बहुत ही पसंद है और मैं तुमको क्या बताओं जब मेरे लॉड़े लगे मेरा मतलब है ब्रेक अप हुआ तो उस लड़की को मैंने कॉल किया और क वो मुझे चोड़के जो तुम जाओगे बड़ा पस्ताओगे बड़ा पस्ताओगे फिरके अभी तक पस्ताओगे रहा हूँ वैंचुद क्यूंकि उसके बाप ने फोन उठाया था देखा अपने लापरवाई का नतीजा है वे भाई लौणा लासन इंडरी के गानों में पंजाबी भाचा साफ की तरह फोप निकाल के बैठा है क्यूंकि इन लौणा लासन इंडरी वालों को साफ साफ पता है कि पंजाबी बाचा के बगएर इनके गाने जहाट नहीं चलने वाले और बयांचोद हमारे यहां बिना मतलब के गाने अराम से हिट हो जाते हैं और बयांचोद जो काबिल गाने होते हैं उनका हिट होना मुस्किल ही नहीं नामुम्किन है साला ये भी कभी कभी कहते होंगे बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्ये हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने है इस गाने में इस एक्टर को नोरा फते ही जहर दे देती है और बैंचो इनको पता होता है कि कॉफी में जहर है लेकिन फिर भी ये जहर पी लेते हैं बैंचो जब मुझे पूछा गया कि क्यों रो रहे हो तो मैंने फिर का मुझे नहीं पता हूँ अरे अरजीत भाई इतना दर्द कहां से लाते हो भाई मुझे तो लगता है अरजीत भाई का भी चूतिया कटा है प्यार में क्योंकि इतना दर्द वो भी आवाज में सिर्फ आसिकों का होता है मा कसम अरजीत भाई अपने गाने से देश के निभी निभाओ को परमानन देते हैं और भैंचो जिनका चूतिया नहीं कटा होता है ना प्यार में वो भी इनके गाने सुनकर कहते हैं कि हमें भी चूतिया कटवाना है ताकि हम अर्जी सिंग के गाने सुनकर परमानन ले पाएं भाई साब अर्जी सिंग जब भी आते हैं मा कसम रूला के जाते हैं हाँ तो गाई जाज की मजदूरी यही पर कतम करते हैं और यह वीडियो सिर्फ एक मज़ाग थी तो मज़ाग की तरह ही लेना अगर तुमको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना एम रखते हम लोग 50 लाइक का बाकी चैनल सब्सक्राइब मैं तुम पर चोड़ देता हूँ अगर तुमको वीडियो अच्छी लगी है तू चैनल सब्सक्राइब कर लो नहीं लगी है तो छोड़ दो कोई दिक्कत नहीं तो मिलते हैं तुमसे अगली वीडियो को मजदूरी में तो गाइज थैंक्यू थैंक्यू सो मच पर वाचिंग विनूद मलाइंड गाबा का गाना लगा